एक तरफ पूरा भारत रामलला की प्राण प्रतिष्ठा के अवसर पर समारोह मना रहा था, पूरे भारत में दिवाली मनाई जा रही थी, उधर Pakistan Ram mandir पर प्रतिक्रियाएं जाहिर कर रहा था। Ayodhya में Ram mandir के प्राण प्रतिष्ठा को लेकर Pakistan सरकार की प्रतिक्रिया सामने आई है। Pakistan सरकार ने Ram mandir के उद्घाटन को भारत में बढ़ रहे बहुसंख्यकवाद का संकेत बता दिया है। बता दें कि Ram mandir में रामलला की मूर्ति स्थापना के बाद सोमवार को Pakistan के विदेश मंत्रालय ने बयान जारी कर बाबरी मस्जिद विध्वंस की जगह पर Ram mandir के उद्घाटन की कड़ी निंदा करते हुए कहा कि उन्मादी भीड़ ने 6 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे को सदियों पुरानी मस्जिद को ध्वस्त कर दिया था। ये निंदनीय है ना। सिर्फ भारत की सबसे बड़ी अदालत ने इस घटना के जिम्मेदार लोगों को बरी कर दिया, बल्कि उसी जगह पर Ram mandir निर्माण की मंजूरी भी दी। बता दें कि बयान में कहा गया है कि 31 सालों के इन घटनाक्रमों का नतीजा Ram mandir की प्राण प्रतिष्ठा है, जो भारत में बढ़ रहे बहुसंख्यकवाद का संकेत है। ये भारतीय मुसलमानों को सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक हाशिए पर पहुंचाने के लिए चल रहे प्रयासों का एक महत्वपूर्ण पहलू है। वहीं Pakistan ने अपने बयान में कहा कि ध्वस्त की गई मस्जिद की जगह पर Ram mandir का निर्माण सदियों तक भारत के लोकतंत्र पर धब्बा रहेगा। भले ही वाराणसी की ज्ञानवापी मस्जिद और मथुरा की शाही ईदगाह मस्जिद सहित देश के कई मस्जिदों की संख्या बढ़ रही हो, लेकिन उन पर भी ढाए जाने का खतरा मंडरा रहा है। बयान में कहा गया है कि 2019 में सुप्रीम कोर्ट ने महत्वपूर्ण फैसला देकर Ram mandir के निर्माण का रास्ता साफ किया। कोर्ट की 5 जजों की पीठ ने केंद्र को निर्देश दिया था कि वो Ayodhya में मस्जिद निर्माण के लिए सुन्नी वक्फ बोर्ड को 5 एकड़ की जमीन दे। भारत में बढ़ रहे हिंदुत्व की विचारधारा से देश के धार्मिक सौहार्द और क्षेत्रीय शांति को खतरा है। भारत में हिंदुत्व की बढ़ती विचारधारा उसके धार्मिक सौहार्द और क्षेत्रीय शांति के लिए खतरा है। देश के दो बड़े राज्यों उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्रियों ने बाबरी मस्जिद के विध्वंस और Ram mandir के उद्घाटन को Pakistan पर कब्जे की तरफ पहला कदम बताया है। वहीं अंतर्राष्ट्रीय समुदाय को भारत में बढ़ रहे इस्लामोफोबिया और हेट स्पीच की घटनाओं पर संज्ञान लेना चाहिए। संयुक्त राष्ट्र और अन्य संबद्ध अंतर्राष्ट्रीय संगठन को भारत के इस्लामिक हेरिटेज को बचाने के लिए अपनी भूमिका निभानी चाहिए। Pakistan एक तरह से भारत सरकार को आह्वान करता है कि वो मुस्लिमों और उनके धार्मिक स्थानों सहित धार्मिक अल्पसंख्यकों की सुरक्षा सुनिश्चित करे। वहीं एक तरफ Pakistan का ये बयान जारी हुआ है, वहीं दूसरी तरफ उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री Yogi adityanath ने साफ तौर पे कहा कि ये एक पहला देश होगा जहां के बहुसंख्यक अपने ही आराध्य के मंदिर बनाने के लिए इतनी लंबी लड़ाई लड़ी हो, इतनी लंबी संघर्ष की हो। बाकी इस पे आपकी क्या राय है, अपने हिस्से का राय हमें कमेंट के जरिए अवश्य बताएं। फिलहाल के लिए इतना ही। ऐसे ही अन्य खबरों को देखने के लिए बने रहें सहारा समय के साथ। अगर आप हमें फेसबुक पे देख रहे हैं, पेज को लाइक करें, फॉलो करें। यूट्यूब पे देख रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें। नमस्कार।